दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं suzlon energy की और साथ ही में आज बात करेंगे dhfl की। जी हाँ दोस्तों, दोनों शेयर्स को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूं मैं आज आपके लिए, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा। अगर suzlon energy की बात करें तो suzlon energy के अंदर आपको पता है कि यह अभी एक पेनी शेयर है, लेकिन वॉल्यूम बेस्ड काम इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और इसके अंदर भी आपको बड़े बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं। इसी के साथ dhfl को लेकर भी एक बहुत बड़ी खबर आई है, जिसको यहाँ पर बॉम्बे हाई कोर्ट की तरफ से ये खबर निकल कर आई है। तो चलिए सारी चीज़ों को डिटेल में जानने की कोशिश करते हैं। और इसी के साथ में आपको dhfl के अंदर कल के ट्रेडिंग सेशन के दौरान भी अपर सर्किट देखने को मिला है। तो क्या आपको यह अपर सर्किट कंटिन्यूसली देखने को मिलेगा? क्या आप dhfl का शेयर्स बढ़ने के लिए तैयार है? और इसकी डी लिस्टिंग को लेकर भी एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आई है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले बात करना चाहेंगे suzlon energy की। जी हाँ दोस्तों, अगर कल के ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो कल suzlon energy का शेयर पाँच रुपये पाँच पैसे पर क्लोज हुआ, यानी कि लगभग एक परसेंट की तेजी कल इसके अंदर दर्ज करी गई। लेकिन अगर आप कल का इसका चार्ट देखेंगे तो आपको इस पूरे चार्ट के अंदर, यानी कि फर्स्ट सेशन और सेकंड सेशन की बात करें तो दोनों सेशन के अंदर आज आप कल आपको suzlon energy के अंदर तेजी बनते हुए दिखी है। कल suzlon energy का शेयर पाँच रुपये पर ओपन हुआ, पाँच रुपये पच्चीस पैसे का इसने हाई बनाया और चार रुपये पिचासी पैसे का इसने लो बनाया। लेकिन आप अगर यहाँ पर क्लोजिंग देखेंगे तो यहाँ पर एक पॉजिटिव क्लोजिंग देखने को मिली है काफ़ी समय बाद। यहाँ पर suzlon energy के अंदर एक परसेंट की तेजी दर्ज करी गई है और suzlon energy के पीछे अगर हम वॉल्यूम बेस्ड काम की बात करें तो suzlon energy के अंदर कल के दिन बीएसई में ninety eight lakh forty thousand six hundred sixty quantity उठाई गई है। उसी के सामने सैंतालीस लाख चौपन हज़ार आठ सौ अस्सी क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है और डिलीवरी बेस पर क्वांटिटी का परसेंटेज है फोर्टी एट परसेंटेज, जो कि काफ़ी अच्छा है। इसी के साथ अगर बात करें एनएसई के अंदर तो एनएसई के अंदर कल तीन करोड़ चौरानवे लाख तिरानवे हज़ार सात सौ इकतालीस क्वांटिटी ट्रेड हुई है और इसी के सामने एक करोड़ उनसाठ लाख बानवे हज़ार पाँच सौ बीस क्वांटिटी डिलीवरेबल बेस पर उठाई गई है और डिलीवरेबल बेस क्वांटिटी का परसेंटेज है forty point four nine percent, यानी कि चालीस परसेंट के बरोबर। तो यहाँ पर जो suzlon energy है उसके अंदर डिलीवरेबल बेस काम काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और इसके पीछे की वजह यही है कि अब हमारी सरकार ग्रीन एनर्जी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे रही है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है पेट्रोल की कीमत आए दिन बढ़ रही है और इसी के साथ में इलेक्ट्रिसिटी की भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर खपत हो रही है, जिसको देखते हुए गवर्नमेंट ने अपना ध्यान पूरा पवन चक्की पर, यानी कि जो ग्रीन एनर्जी है उस पर डिपेंडेंट हो गई है। और आने वाले टाइम में हमारी गवर्नमेंट ग्रीन एनर्जी को बूस्ट करने के लिए बहुत सारे स्टेप्स उठा रही है। तो आपको जो यहाँ पर एक शेयर से suzlon energy वो मल्टी बैगर बनता हुआ भी देखने को मिल सकता है लॉन्ग टर्म के अंदर। तो यदि आप इसके अंदर अभी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। हालांकि ये एक पेनी शेयर से थोड़ी सी रिस्क लेवल यहाँ पर बढ़ जाती है, लेकिन रिस्क तो लेना ही पड़ेगी, बिना रिस्क के आप किसी भी शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट अगर करते हैं तो आप मल्टी बैगर यानी कि कम समय में ज़्यादा रिटर्न्स की एक्सपेक्टेशंस नहीं रखते हैं और शेयर मार्केट के अंदर तो आपको रिस्क लेना ही पड़ती है। इसी के साथ अगर इसके वॉल्यूम को भी अगर एक बार के लिए एनालिसिस करें तो आपको लास्ट वन मंथ में जो क्वांटिटी ट्रेड होते हुए देखने को मिली थी तीन करोड़, चार करोड़, चार करोड़, और कल जो आपको एनएसई और बीएसई के अंदर क्वांटिटी ट्रेड होते हुए देखने को मिली वो सबसे ज़्यादा है, लगभग पाँच करोड़ क्वांटिटी कल एनएसई और बीएसई के अंदर ट्रेड हुई है। तो वॉल्यूम बेस्ड काम भी suzlon energy के अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, जो कि बहुत अच्छी न्यूज़ निकल कर आई है। और जैसा कि आपको पता है क्वार्टर फोर के रिजल्ट अप्रैल में डिक्लेयर होने वाले हैं सभी कंपनीज के, तो जैसे ही यहाँ पर suzlon energy के रिजल्ट डिक्लेयर होते हैं तो और अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। अभी suzlon energy का शेयर्स अपने 52 वीक के हाई से 41.24% नीचे ट्रेड कर रहा है, लेकिन उम्मीदें लगाई जा रही है कि आपको 2021 के आखिरी तक ये टारगेट भी अचीव होते हुए देखने को मिल सकता है, क्योंकि ग्रीन एनर्जी को लेकर बहुत सारे स्टेप्स उठाए जा रहे हैं। suzlon energy ने लास्ट एक महीने के अंदर अपने इन्वेस्टर्स को नेगेटिव रिटर्न्स बनाकर दिया है, वो भी लगभग साढ़े तेरह परसेंट का। इसीलिए मैंने आपको कहा था कि ये एक पेनी शेयर से और यहाँ पर रिस्क लेवल थोड़ा सा बढ़ जाता है। अब बात कर लेते हैं dhfl की, यानी कि Dewan housing finance corporation limited की। दीवान dhfl के अंदर जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उनको यहाँ पर बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, क्योंकि जो शेयर सौ रुपये पर ट्रेड कर रहा था वो अब सिर्फ सोलह रुपये चालीस पैसे पर ट्रेड कर रहा है। लेकिन राहत भरी खबर ये निकल कर आई है कि कल dhfl के ट्रेडिंग सेशन के दौरान आपको इसके अंदर अपर सर्किट लगते हुए देखने को मिला है। जी हाँ दोस्तों, dhfl में कल अपर सर्किट देखने को मिला है। dhfl का शेयर्स कल सोलह रुपये चालीस पैसे पर बंद हुआ, लगभग पाँच परसेंट की तेजी कल देखी गई। कल ये शेयर पंद्रह रुपये पैंसठ पैसे पर ओपन हुआ था, सोलह रुपये चालीस पैसे का इसने हाई बनाया और पंद्रह रुपये पैंसठ पैसे ही इसका लो था, यानी कि मार्केट ओपन होते से ही इसके अंदर आपको अपर सर्किट देखने को मिल गया। और उस अपर सर्किट के पीछे का कारण क्या है, आइए उससे जानते हैं। dhfl के जो शेयर होल्डर्स हैं उन्होंने यहाँ पर बहुत बड़ी स्टेप्स उठाई है। बॉम्बे हाई कोर्ट में उन्होंने अपील करी है कि इस डीलिस्टिंग को लेकर बहुत नाइंसाफ़ी हो रही है हमारे साथ और इस डीलिस्टिंग को रोका जाए। तो यहाँ पर बॉम्बे हाई कोर्ट ने उनके हक में फैसला सुनाया है। बॉम्बे हाई कोर्ट ने डीलिस्टिंग के ऊपर स्टे लगा दिया है। अब ये मामला पूरा कोर्ट के पास चला गया है, तो जब तक कोर्ट की तरफ से कोई फाइनल ऑर्डर नहीं आता है तब तक यहाँ पर dhfl जो कंपनी है वो अपनी डीलिस्टिंग नहीं करवा करवा पाएगी। तो यहाँ पर शेयर होल्डर्स जितने भी ये डी dhfl के, उनको यहाँ पर थोड़ी बहुत राहत भरी खबर देखने को मिली है।
DHFL का शेयर्स अपने 52 वीक के हाई से लगभग 62 परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है। हालांकि मैं इसको आपको खरीदने की बिल्कुल सलाह नहीं देना चाहूँगा क्योंकि ये कंपनी पूरी तरीके से डूब गई है। अब इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना बिल्कुल सही नहीं है, लेकिन अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आपको थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो ये बॉम्बे हाई कोर्ट की तरफ से न्यूज़ निकल कर आई है, यानी कि एक साल के लिए, एक साल तक का हम अप्रोक्स टारगेट लगाकर देख सकते हैं। जब तक बॉम्बे हाईकोर्ट का कोई फाइनल डिसीजन नहीं आ जाता है तब तक तो यहाँ पर डी लिस्टिंग रुक गई है। तो ये DHFL के शेयर होल्डर्स के लिए थोड़ी सी राहत भरी खबर हो सकती है। DHFL company ने अपने इन्वेस्टर्स को लास्ट एक महीने में लगभग 21 से 22 परसेंट तक का नेगेटिव रिटर्न्स बनाकर दिया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। जैसा कि आपको पता है कि DHFL company को पिरामल ग्रुप ने यहाँ पर एक्वायर कर लिया है और यहाँ पर DHFL company अब पूरी तरीके से डूब चुकी है, लेकिन यहाँ पर जितने भी इन्वेस्टर्स है उसके, जिसने DHFL company के शेयर्स को खरीद रखा है, उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर नुकसान हो रहा है। लेकिन अब शेयर्स के अंदर अपर सर्किट देखने को मिल रहा है आपको, तो यहाँ पर जितनी ज़्यादा रिकवरी हो पाएगी शेयर होल्डर्स की, उतना यहाँ पर उनको रिलैक्सेशन देखने को मिल सकता, इतना यहाँ पर रिलीफ देखने को मिल सकता है। इसी के साथ यहाँ पर जो DHFL ने FD holders के लिए जो यहाँ पर रिजोल्यूशन प्लान निकाला था, उसको भी यहाँ पर DHFL के शेयर होल्डर्स ने एक्सेप्ट नहीं किया है। और यहाँ पर डीलिस्टिंग के पहले यहाँ पर कंपनी को कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने होते थे और उसका यहाँ पर शेयर होल्डर से भी एक्सेप्टेंस लेनी होती थी, लेकिन कंपनी की तरफ से कोई ऐसी एक्सेप्टेंस नहीं ली गई है, ऐसा कहना है उनके शेयर होल्डर्स का। यानी कि डीलिस्टिंग के समय आपको एक फेयर प्राइस वैल्यू डिक्लेयर करके यहाँ पर अपने शेयर्स को डीलिस्टिंग कराना होता था, ऐसा DHFL की तरफ से कोई भी स्टेप्स नहीं उठाई गई है, जिसको देखते हुए DHFL के यहाँ पर जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट के अंदर याचिका लगाई है, यानी कि पिटीशंस लगाई है, और उस पिटीशंस को बॉम्बे हाई कोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया है और अभी के लिए इस डीलिस्टिंग की खबर पर स्टे लगा दिया है। तो यदि आप suzlon energy के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो ये एक बहुत अच्छा शेयर है, लेकिन पेनी शेयर से रिस्क लेवल थोड़े से ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो आपको अपने रिस्क के अकॉर्डिंग इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। हमने ये वीडियो सिर्फ आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए बनाई है। किसी भी शेयर्स को खरीदने या बेचने के पहले आपको अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट कर लेना है, उसी के बाद में इन्वेस्टमेंट करना है। Thank you for watching.